मेरी तरह अगर आपके भी व्हाट्सएप के ऊपर भैया जी वॉइस मैसेजेस वगैरह जो है वो सेंड नहीं हो रहे, फोटोज़ वगैरह जो है वो सेंड नहीं हो रहे, किसी भी किस्म का मीडिया जो है अगर आप व्हाट्सएप के ऊपर किसी को भी सेंड करने की कोशिश करते हैं तो वो सेंड नहीं होता। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि कैसे आप इस चीज़ को फिक्स कर सकते हैं, वो भी सिर्फ और सिर्फ पाँच मिनट के अंदर। जाने के लिए देखते रहे HowTo Channel. लो भैया मैं तो आ चुका अपने मोबाइल फोन के अंदर, लेकिन उससे पहले मेक श्योर कि आपने मुझे Instagram के ऊपर फॉलो कर लिया और वहाँ पर भी भाई के जल्दी से जल्दी टेन के फॉलोअर्स करवा दो और कमेंट बॉक्स में thanks लिख देना, क्योंकि मुझे पता है कि 110% ये वीडियो आपके लिए यूजफुल होने वाली है। ऐसे में तीन से चार ऐसे तरीके हैं जिनकी मदद से आप ये प्रॉब्लम जो है वो फिक्स कर सकते हैं। वो क्या है, सबसे पहले तो आपने भैया जी चले जाना प्ले स्टोर के ऊपर। प्ले स्टोर के ऊपर जाओगे तो मेक श्योर कर लेना कि आपका व्हाट्सएप अकाउंट जो है वो भैया जी अप टू डेट है, क्योंकि मोस्टली होता क्या है कि व्हाट्सएप की तरफ से काफ़ी अपडेट्स वगैरह आती हैं, क्योंकि उनके सर्वर में जब भी कोई बग वगैरह आए तो वो एक नई अपडेट देते हैं। तो ऐसे में जब हम उसे अपडेट नहीं करते तो वो प्रॉब्लम जो है वो हमें व्हाट्सएप के ऊपर बार बार फेस करने को मिलती है। तो ऐसे में सबसे पहले तो आपने अपना व्हाट्सएप मैसेंजर जो है वो भैया जी अपडेट कर लेना है। अगर अपडेट कर लिया फिर भी आपको ये प्रॉब्लम जो है वो देखने को मिल रही है तो फिर आपने भैया जी चले जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग्स के अंदर। सेटिंग्स के अंदर जाने के बाद नीचे आपने स्क्रॉल डाउन करना है, यहाँ पर ऐप्स के अंदर आ जाना है। ऐप्स के अंदर आओगे तो यहाँ पर आपने सिंपली भैया जी मैनेज ऐप्स के अंदर आ जाना है, लिस्ट ऐप के अंदर आ जाना है, ठीक है, जो भी आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। उसके बाद आपने सिंपली यहाँ पर भैया जी सर्च कर देना है व्हाट्सएप, ठीक है। मैं व्हाट्सएप के अंदर चला जाता हूँ। सबसे पहले तो भैया जी मैं आता हूँ यहाँ पर ऐप परमिशंस के अंदर। ऐप परमिशंस के अंदर आऊँगा तो मेक श्योर कर लेना कि आपने अपने व्हाट्सएप को तमाम चीज़ों की परमिशन वगैरह जो है वो दी हुई है। फर्स्ट ये चीज़ थी, उसके बाद आ जाता है डाटा यूजेज। डाटा यूजेज के ऊपर जो है वो आपने क्लिक करना है और मेक श्योर कर लेना है कि भैया जी मोबाइल डाटा और वाईफाई सबका जो है वो आपने इसे एक्सेस वगैरह जो है वो दिया हुआ है। जब ये चीज़ कर लेंगे उसके बाद आपने सिंपली भैया जी आ जाना है स्टोरेज के अंदर। स्टोरेज के अंदर आओगे, क्लियर डाटा के ऊपर क्लिक करना है, लेकिन क्लियर कैशे करना है, क्लियर डाटा नहीं करना। क्लियर डाटा करोगे तो आपके व्हाट्सएप का तमाम वीडियोस वगैरह, फोटोज़ वगैरह, चैट्स वगैरह जो है वो डिलीट हो जाएगी। बाद में ना मुझे कहना कि भैया जी हमारा तो डाटा ही डिलीट हो गया। तो ऐसे में क्लियर कैशे ही सिर्फ जो है वो आपने करना है। जब ये चीज़ कर लोगे उसके बाद आपने जो है वो वापस आना है और अपना मोबाइल फ़ोन जो है वो रीस्टार्ट करना है और देखना है कि प्रॉब्लम जो है वो सोल्व हुई है कि नहीं हुई। अगर नहीं हुई तो फिर आपने सिंपली करना क्या है भैया जी आ जाना है व्हाट्सएप के अंदर। व्हाट्सएप के अंदर आओगे तो यहाँ पर आपने थ्री डॉट्स के ऊपर क्लिक कर देना है, सेटिंग्स के अंदर चले जाना है। सेटिंग्स के अंदर जाओगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा स्टोरेज का, स्टोरेज एंड डाटा का। आपने सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर देना है और मेक श्योर कर लेना है कि भैया जी आपने आ, मीडिया ऑटो डाउनलोड जो है ये तीनों ऑप्शन, जी हाँ, डाटा के ऊपर भी, वाईफाई के ऊपर भी और रोमिंग के ऊपर भी जो है ये तीनों सिलेक्ट हो। मैं डाटा के अंदर जाता हूँ, चारों चीज़ों पे जो है वो टिक मार्क है, ठीक है। तो इसी तरह आपने सारी चीज़ों के ऊपर जो है एज it is जैसे मेरी सेटिंग्स है आपने उसी तरह जो है ये सेटिंग्स वगैरह करनी है, ठीक है। जैसे आप ये चीज़ कर लेंगे उसके बाद बैक आना है। अगर फिर भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो हेल्प के अंदर चले जाना। हेल्प के अंदर जाओगे तो यहाँ पर जो है हेल्प सेंटर के अंदर चले जाना। हेल्प सेंटर के अंदर जाओगे तो यहाँ पर नीचे आ रहा है कॉन्टैक्ट अस, कॉन्टैक्ट अस के ऊपर आपने क्लिक करना है और यहाँ पर आपने tell us how we can help you, ठीक है। आपने अपनी सारी प्रॉब्लम लिख देनी है कि मुझे जो है वो फोटो सेंड नहीं हो रही, वॉइस मैसेजेस सेंड नहीं हो रहे, video notes वगैरह जो है वो सेंड नहीं हो रहे, जो जो भी आपको व्हाट्सएप के ऊपर प्रॉब्लम देखने को मिल रही है भैया जी वो व्हाट्सएप को आप सेंड कर दोगे। अगर फिर भी आपकी प्रॉब्लम जो है वो सोल्व नहीं होती फिर आपने सिंपली भैया जी अपना आ, चले जाना है गूगल क्रोम के अंदर। गूगल क्रोम के अंदर जाओगे तो यहाँ पर आपने सिंपली भैया जी गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करोगे तो डाउन डिटेक्टर के अंदर चले जाना है। डाउन डिटेक्टर के अंदर जाओगे तो इसके अंदर जो है वो आपको बता देगा कि क्या आपकी कंट्री के अंदर व्हाट्सएप इस टाइम उसका सर्वर डाउन तो नहीं है, क्योंकि मोस्टली ये प्रॉब्लम आपको तभी देखने को मिलती है जब आपकी कंट्री के अंदर व्हाट्सएप सर्वर जो है वो डाउन हो, ठीक है, या इंटरनेट डाउन हो, कोई भी प्रॉब्लम जो है वो हो सकती है। तो ऐसे में इस टाइम पाकिस्तान के अंदर चार दिन हो चुके हैं, लगातार चार दिनों से पाकिस्तान के अंदर भैया जी व्हाट्सएप का, फेसबुक का और Instagram का सर्वर जो है वो डाउन है। तो इसलिए हमें ये प्रॉब्लम जो है वो देखने को मिल रही है। ये you can see voice notes के अंदर जो है वो हमें प्रॉब्लम आ रही है, सेंडिंग मैसेजेस के अंदर जो है वो प्रॉब्लम देखने को मिली है, मिल रही है और बहुत बड़ी आउटेज है। और चार दिनों से लगातार जो है इंटरनेट नहीं सही से काम कर रहा और सोशल मीडिया जो है वो पाकिस्तान के अंदर काम नहीं कर रहा। लेकिन अगर आप पाकिस्तान से बाहर हैं तो हो सकता है कि आपकी कंट्री के अंदर ये सर्वर का इशू ना हो, ठीक है। अगर सर्वर का इशू नहीं है आपके एंड से तो फिर आपने लास्ट और फाइनल तरीका करना है, वो क्या है, अगर आप डाटा के ऊपर, जी हाँ मोबाइल डाटा के ऊपर जो है वो यूज़ कर रहे हैं अपना व्हाट्सएप अकाउंट, तो एक दफ़ा जो है या तो मोबाइल डाटा चेंज करना है या भैया जी आपने अपने वाईफाई के ऊपर जो है वो स्विच कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है मैं अपने वाईफाई के ऊपर जो है वो स्विच कर लेता हूँ, ठीक है। और उसके बाद देखते हैं कि क्या हमारा व्हाट्सएप जो है सही चल रहा है कि नहीं। मैं व्हाट्सएप के अंदर जाता हूँ यहाँ पर, ठीक है, मैं मैसेजेस के अंदर जाता हूँ, here you can see automatically जो है वो वॉइस नोट्स वगैरह मेरे जो है वो सेंड हो चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पर टिक मार्क आ गया, ठीक है। यहाँ पर फोटोज़ वगैरह कुछ भी आप सेंड करोगे वो सेंड आपकी होंगी, हर चीज़ जो है वो आपकी वर्क करेगी। अगर फिर भी आपकी प्रॉब्लम जो है वो सोल्व नहीं होती ये सब कुछ करने के बावजूद भी, तो आपने मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर बता देना है, आपकी प्रॉब्लम का हल आपका भाई जो है वो लेकर आ जाएगा। अगर सर्वर जो है वो आपकी कंट्री के अंदर डाउन है तो ट्वेंटी से फोर्टी एट आवर्स जो है वो लगते ही लगते हैं सर्वर वापस रिस्टोर होने में। तो ऐसे में आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ वेट ही कर सकते हैं और कुछ नहीं आप कर सकते। तो ऐसे में अगर आपको वीडियो अच्छी लगी इस वीडियो को लाइक करो, हो सके तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर जरूर करना। अगर आप HowTo Channel को फर्स्ट टाइम देखा तो don't forget to subscribe HowTo Channel. मिलते हैं एक नए वीडियो में, अब तक के लिए चाहता हूँ सब लोगों से इजाजत, गॉड ब्लेस।